इस शहर को ये हुआ क्या? कहीं राग है तो कहीं धुआ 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 क्यूं कोई कुछ नहीं बोलता? चुपचाप धुवे को क्यूं छेलता? हो गई परताश्त की अब इंतहा बुझे सिगरेट पीडी दिखे चलती जहां पब्लिक प्लेस पर सिगरेट पी ना मना है उलंगन करने पर होगा चुर्माना धुम्रपान ना करें ना करने दें धुम्रपान पढ़ेगा मेहंगा खुशी कौन नहीं चाहता? लेकिन किस कीमत पर? धुम्रपान मेहंगा पढ़ता है धुम्रपान आपके लिए हानिकारक है और आपके चाने वालों के लिए भी धुम्रपान पढ़ेगा मेहंगा सिगरेट पीना कैंसर का कारण और जान लेवा है शाराब पीना सेहत के लिए हानिकारक है अज़ पीना सेहत के लिए हानिकारक है पीना सेहत के लिए हानिकारक है झाल झाल इनसान कई बार अपनी समस्याओं का जवाबदार नहीं होता लेकिन फिर भी उसके प्रड़ाम से भुगतने होते है ये नाइटाफोबिया भी ऐसी ही बीमारी है नाइटाफोबिया मतलब रात में डरने वादी बीमारी बश्पन में हमारे साथ कोई ऐसा इंसिडेंट हो जाता है जो हमारे मन में घर बना देता है तब आदमी इसे प्रभावित होता है इस समस्या का कोई निदान नहीं है डॉक्टर कुछ समस्याओं का कोई इलाज नहीं होता है उन सबस्याओं के साथ ही जिन्दा रहना पड़ता है इससे आपको परिशान होने की ज़रूरत नहीं है बहुत सारे लोग इससे फाइट करके अपनी जिन्दगी जी रहे हैं और इसका बेस्ट एक्जामपल है नंदिवी अबजेक्शिन यॉनर अनिता की पापा रामनात को इन लोगों ने कर्ज दिया ये सच है रामनात ने वो कर्ज नहीं चुकाया ये भी सच है पर इन्होंने जो कर्ज दिया था उसे कर्ज के रूप में मांग रहे हैं ये बात बिलकुल सच नहीं है In fact, इनका कर्स देने का उद्देशी ही कुछ और था तुम चाहो तो तुम अपने पापा का कर्स चुका सकती हो ऐसा कहकर अनीता को emotional blackmail किया Sexual favor के लिए force किया गया यह बहुत बड़ा पाप है Your Honor पाप कोई भी करे उसे सजा मिलने ही चाहिए इतनी हिम्मत वाली नंदनी रात में कैसे रहती है पता है किया फिरे कोई किया रात मिलने रात में करें कैसे रुम करतार का嘟 कि यह नंदू ऐसे क्यों चिला रही है तू कि मैं पागल हो इसलिए मैंने ऐसा क्या कर दिया जो तू इतना गुसा कर रही है मुझे जिन भी चीजों से डर लगता है वो सब करके तुम मुझे मारने का प्लान बना रही हो और मुझे से पूछ रही हो कि मैं चिला क्यों रही हो इस वकपर भूत का गाना चला कर हिरोन की तरह इधर उधर खूम रही हो मुझे चाकू से डर लगता है तुम्हें पता है ना पिर उसे यहां क्यों रखा तुमने रात के समय मुझे अखिला छोड़कर कही नहीं जाना चाहिए यह बाद तुम्हें पता है ना रात में तुम्हें डर लगता है और रात बर जाकर तुम्हारी रखवाली करनी है ये सोचकर मैं डर रही हूँ मैं तो चाहती हूँ जल से जल तेरी लाइफ में एक लड़का आ जाए इस नाइट ड्यूटी को उसे ट्रांसफर करके अंकल के साथ अराम से सेटल हो जाओंगी यही सोच रही हो ना ये कभी भी सच नहीं होने वाला मुझे पसंद आने वाला लड़का ना मिला है ना कभी मिलेगा ए नंदू तो ऐसा क्यों सोच रही है तुझे भी एक अच्छा लड़का जरूर मिल जाएगा ये है जेके जेके आलियास जैदेव कननपा ऐसा विचित्र नाम इस इनसान को किस ने दिया इसके माबाप इसके दादा के बहुत बड़े पैन है मा को दादा का एक्शन पसंद है बाप को दादा का रोमेंस पसंद है इसलिए दादा की दोनों खूबियों को मिला के अपने पेटे का एक फिल्मी नाम रख दिया ये जेके जितने जोश में क्यों है इसके पीचे का रहस्य क्या है इस सवाल का जवाब है नंदिरी इन दोनों के पीच प्यार का चकर कैसे शुरू हुआ आए हम लोग उसकी हाइलाइट्स देखते हैं बस एक छोटी सी कहानी के तार पे के तार ए दिखाईने देता आखे खोल कर नहीं चल सकते अन्य हो तो जाकर इलाज करवाओ सारी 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 आजो सांट की तरह फेस टू फेस माथा फोड़ दिया फेस टू फेस कहा माथा फोड़ा जी फेस तो टची नहीं हुआ कुद को क्या समझते हो हां कहीं भी आ जाकर लड़कियों पर गिर गिर कर बस मज़े उड़ाना है ना यही काम है ना तुम जैसे लड़कों का हलो, लड़कों के बारे में ऐसा गलत मत बोलो, लड़कियों पर गिर कर मज़े उठने वाले चीप लड़कों में से मैं नहीं हूँ, वो तो तुम लोग आईने के सामने टाइम वेस्ट करके चिकनी बन कर आती हो ना, इसलिए ना चाते हो भी नजर फिजल जाती है, इसलिए लड़की तो आई, पर काम नहीं बना, पर नंदिनी फिर से मिले बिलान नहीं रह पाए पाए, ऐसी सिच्वेशन के बीच में चलने वाली तू-तू-मैमै से शुरू हुई ये प्रेम कहानी, तुम कोई बहुत बड़े डॉन हो क्या, अंदर आना है तो आओ, वरना, जोर क सुखेट करा जाए एक्थिरानी, फिर शुरू हुई कहानी, वाद में ये क्या हुआ, लिफ्ट में जर्क क्यों मारा? आप जैसी सुन्दा लड़किया ना, नीचे से उपर, उपर से नीचे, बेकार का राउंड मारती है, तो बिचार लिफ्ट कब तक चलेगा, इसलिए जर्क मार कर खराब हो गया है क्या, खराब हो गया? अरे, अब क्या करूँ, रातोरे से पहले मुझे घर पहुचना है ए, मैं क्या कर सकता हूँ, तब तो ये केस, वो केस मुझे पर ठोग रही दींचेज, अभी लिफ्ट पर भी एक केस ठोग है तुम नकोई काम के नहीं हो, क्या करूँ, क्या करूँ, क्या करूँ? मैं क्या तुम्हें लिफ्टर करने वाला दिखता हूँ नेटवर्क भी नहीं है तुम अपना फोन दो नहीं दे सकता क्यों नहीं दे सकते हमें से बाहर निकल ना है दो नहीं दूंगा कैसे इंसान हो तुम तो चलो अरे कर सक्केज आ पीजिक्ट के लिए तुम ना नेशन मार रहे थे, एक स्मार्ट फोन क्यों ने ले ले थे तुम? स्मार्ट लोगों को स्मार्ट फोन की क्या जरूरत? तुम्हारी इतनी उकात नहीं है कि 10 रुपे का रीचार्ज करवा सको? यह भगवान, यह लो अपना फोन, नहाते वक्त पैर रगणने की काम आएगा ठैंग आउट वापस दे दिया पता नहीं सुबह सुबह किसका चैरा देखा, यहां आकर इसके साथ फंस गई मेरी तरफ से भी लिफ्ट ठीक हो गई हाँ, ठीक हो गई हलो, स्मार्ट बॉई मी? हाँ, कैना एफ यू अगेन? हेल्प, लिफ्ट में जो हेल्प की वो काफी थी पहले जाकर बैलस देलवादो देखा, यह सिल्सिला शुरू हो ही गया प्रेम कथा शुरू हो गई अरे, तुझे कोई काम मिला या नहीं रोज मेरे पॉकिट से सवर उपे कम होते जा रहे लेकिन तरी नौक नहीं लग रही ऐसे कुट्चे की तरह जो भॉक रहा है वो है इसके बच्पन का तोस्त रिशी केतू मेरा शॉट कर डाडिया तो तु मानता ही नहीं है अगर तुने मेरी थोड़ी भी बात मानी होती ना तो आज तु किसी काम पे लग गया होता है चला था अपना दिमाग लगाने मगल में बच्चा और गाउं में धीनो रहा है एए रेशी के तू प्रैक्टिस प्रैक्टिस करके मेरा दिमाग मत खराब कर मैं मैच के लिए तयार हूँ है कैसी प्रैक्टिस है अरे मैं बात कर रहा हूँ तू वहां कहा जा रहा है क्या प्रैक्टिस चीए तुन्हें नॉंसेश फेलो सोचा था दो पैसे कमा के सुख्य जीवन जिएंगे पर बात तो तुरे पल्ले पढ़ी ने रही है है रूकना कहा जा रहा है मैं तुसे जरूरी बात कर रहा हूँ और तुह यहां चलाया तुझे क्या मैं दूर्द पिता वह बच्चा लगता हूँ जुबह बखे जा रहा हूँ और तुझे कोई फरग नी पढ़ता ये बढ़ा गे मैं यहां आग बंद करके लोग निशाना लगाते है क्या लाइट ऑफ कर ते ज क्या है मैं सीरिज़्ली बात कर रहा ऑर तुझे मजाख सुझ रहा है क्या मैं अब्यस्मे waktu डाट किया तो कहिए मुझे माने का प्लैन को नी बना रहा है अब यह क्या करने वाला है लाइट अन कर सच में क्या हुआ अंधेरे में भी तुन्हें निशाना एक दम ठीक लगाया भाई मैंने का निशाना लगा है? सही जगा इससे देख के आदा उजाले में ना भी ठीक से देखती नहीं लेकिन अंधेरे में तुन्हें ना भी के अंदर वाले तिल पे निशाना बहुत बढ़िया लगाया बॉस कितने दिन तुम कहां छुपे वैठे थे बॉस टेंशन में ना जाने मैंने क्या क्या बोल दिया रात में बिरा हेड लाइट के बिरा ट्रफिक लाइट के गाड़ी चलाने वाला टैलेंट कहां चुपा कर रखे वेदे बॉस पॉर्ण टैलेंट है ये जानता हूँ जानता हूँ इसलिए तुम्हें इतना बरदास्त कर रहा हूँ रिशी केतू रिमोट कहा है अरे वही टेबल के नीचे रखा हूँ दिखाईने देता है क्या जो चीज जहां होनी चाहिए वही रखा करो राइट साइट का सामा लेट में रख देते हो हे तुने रखने की बात कही तुम मुझे याद आया कल मैं अपना कमरबंद गिरवी रख रहा हूँ अरे भाई साब इसे कौन रखेगा है एलो चान दीगा है कम से कम आधा किलोका तो हो गाई क्या हाँ चाहो तो देख लो कितना बड़ा है मेरे दादा जी ने दिया था कली इसकर गिरवी रखूंगा टोड़ गैम खेलूंगा पैसे बराऊंगा और उस मारवाड़ी के पैसे चुकाऊंगा दुनिया में जब जब जो जो होना है तब तब वो होकर ही रहता है जिसका परफेक्ट एक्जाम्पल है नंदरी और जेके बाई दोपैर को बिर्यानी खाऊंगा इसलिए सुबा के नाश्टे के पैसे भी मैंने यही लगा दिये अब वाटर मिलेगा या क्वाटर मिलेगा यह सब तेरे हाथ में देख तीन पीन है और पांच हजार उपैं मा भारत में अर्जुन ने जैसे मारा था एकदम ठीक निशाना लगा के सेंटर पे मार दो यह वाटर मेरे पासमता ना वरना इस लड़की का गला काट डालूंगा तूरा दो अज़े नंको बचाए बचान bouh कैंसे भूच को शिक्षो एका और दाहिए रखानु जा यह खोर्डे उसे जा है तो भाइचाल के लिए जुक्षोर्डे कि जाला हमें दोड़ाएगा पुलिस को समझ क्या रखा है तरकी को चल्दी हाउस्पिटल लेकर जाओ कर ले जाना कि देखने में तो बड़े शरीफ से लगते हो लेकिन तुम्हारे लिए ये जगह नहीं बनी है इसलिए यहां से नौ दो जारा हुजा पोर्ट पे मरना से तो आद भी को बार दिया चल तुझे घर चल के बताता हूँ हाँ सरी लुग बड़े गुंड़े लेग्या है चलो चलो जाओ यहां से कौन है रहे तू इसको ढूंड रहा है तू मैं अपनी खोई हुए चीज तो ढूंड नहीं पा रहा हूँ इसको कहां से ढूंड कर लाँगा जब आगया से जाका मेरी बीवी की फोटो दूं क्यों मैंने नहीं देखा है तू कैसा दोस्ता यार प्रबलम सॉल करने के प्रबलम में डाल दिया बोट पर निशाना लगाने को बोला तो तूने गुंडे पर निशाना लगा दिया मैं उस मानवाली के डर से मास्क पायन के गूम रहा हू अरे वह देखो वहाँ अरे वहाँ वह बटला क्या हाँ वही तू चल मैं बताता हूं सुन उसका नाम नागा है फिटिंग मास्टर है बहुत संकी इंसान है भगवान ने उसे जुबान ना देकर बहुत अच्छा किया नहीं तो वह गाउं गाउं में आग लगा देता है जैसे ही मुझे पता चला मैं दोड़ा दोड़ा चलाया थैंक गॉड की कुछ हूआ नहीं है डॉक्टर अप सच में मुझे देखने आए है हां नंदिनी मुझे देखने आये हो लेकिन तब से शबरी कुई देखे जारे हो ऐसा कुछ नहीं है वसे शबरी कहीं भी जाते हैं तो थोड़ा समल कर लेना चाहिए हे भगवान अब चोर आकर हमारी गर्दन पर चाकू रखेगा हमें पता था क्या थैंक गॉड वो लड़का भगवान की तरह आया और हमारी नंदू को बचा लिया नंदू एक बात तो बोलूँगी वो लड़का एकदम फिल्मी हीरो की तरह लग रहा था वो हाइट वो परस्नालिटी और उसकी आखे इतनी शाब थी कि क्या पताओं तुझे न ऐसा ही लड़का मिलना चाहिए नंदू जेके कौन से खेत की मूली है ये जाने बिना ही जेके नंदू का पेवरेट बनगा देखा पक्का तुम्हें ना दिखने की बिमारी है उस दिन तुमने शॉपिंग मॉल में धक्का मारा था और आज नमस्कार करने के वक्त मेरे ओपर गेर कर अलो मुझे क्या तुम बात मत क जाहिए अब जेल की रोटी खाती हो क्या जब देखो मुझसे जगडा करने चलिया आती हूं मैं आती हूं अच्छा तुम मेरी बास सुनो तुम चुप रहे हो शब्री नहीं तुम सुप बदमाश को महीं जाती सौरी वो मेरी नंदू थोड़ी बेबकूफ है शब बहुत ज्यादा बोलती है उसे कुछ समझ में यादा तुम उसके तरफ ध्यान मत दो ए नंदेनी तुम्हें पता यह लड़का कौन है यह वही है जिसने तुम्हें चोरों से बचाया था यही है तेरा हीरो एक्सक्यूज मी यह ओनर आपने जैसे सोचा है मैं उतना भी बुरा नहीं हूं मुझ पर लगाएगा इसारे इल्जाम वापस लोगी यह ओनर नहीं नंदेनी जेके चले नंदेनी बाई वाई शीन सून ओके बाई क्या बात है नंदू क्या हुआ? कोई बुरा सपना दिखा गया शबरी नीचे तुम उपर डॉक्टर कभी डॉक्टर नीचे, कभी तुम उपर कभी ऐसे गिरकर रोलर की तरह रोल किया है क्या नहीं तो कभी नहीं तो पर मेरी फेलिंग तो मैं समझ में नहीं आएगी सोचो शबरी, लाइट लाइट आउन है और पूरी रात आउन ही रहेगी लाइट आउन रहेगी? तो मैं शांती से कैसे सो पाऊंगी? सपना देखने में डिस्टरबेंस होगा ना आउफ कर दो गुद नाइट गुद नाइट सोचा था सपने में करीने आईगी तो रुमांस करूंगा लेकिन ये लाइट आउन आउफ करके मेरे सपने गंटे चड़ा कर रहा है अगर मुझे गुस्सा हो गया तो मैं इसका बैंट बजा दूँगा फिर मैं देखता हो ये चार करता है तब से लाइट आउन आफ करके जुमके को देख रहा है मैं सो या नहीं पहले ये बता जुमका नहीं देख रहा हूं अरिशिकेतु मैं उसे फील कर रहा हूं अपना फील अपने पास राख यहां टिंशन के वज़ए से मेरी हालात खराब होगे और तुई इतनी रात में आपने फिलिंग समझा रहा है मेरे चांदी का कमरबंद गया तो क्या हुआ रिशिकेतु सोने का मुकुट दिलाऊंगा तुझे अब तक तु शिकार के पीछे भागता था अब शिकार ही तेरे पीछे बूरी तरह से पढ़ गया है अल दी बेस्ट चुप चप सोजा हुआ गुट डइट अरे यहां पास तो बज़े की बात मेरी जान गलत तुमसे देखा नहीं जाता ना अब देखेंगी तु कैसे हम लोग मिलके तेरे साथ गलत काम करते हैं अब आ ने पंश्मेंट दे अना आज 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 कोट नहीं खुलता इसलिए पनिश्मेंट मैं ही दूंगा तो जा रहे भाई यह हीरो लोगों की यही एक प्रॉब्लम है करेक्ट टाइम पे इंट्री मारते हैं अभी बच्चा यार तुझ में इतनी हिम्मत नहीं है इसे चूर देते हैं यार है आप लोग खुदी मेरा कैरेक्टर डिसाइड कर रहे हो भाई लोग हमें यह भी एक बाद चांस देकर देखो तभी तो हम अपना जलवा दिखाएंगे तो क्या करेगा अरे मारेगा क्या मार ना मार मार अरे मार ना आना आना क्या बात है अच्छा मारता है रे अपने चारों तरफ दे क्या बाता है कि प्रीज कर दिरे हैं, तो इनी है जाँ प्रॉबटे है जाँ कि अरे जाल गलाटर जा हुँएगाँ! कि अर में अर्ड़े जाँ कि अर इनी है? वा बाद बाद बे बाद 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 बाद७ बाद बाद बादु आजा को जब अूर भादॉ चल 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 फिर कर लिए अजा धैंक्स वेलकम किए कैसा मिर्मिर्क है ना मुझे तो फिल्म जैसा ही हो रहा था मुझे जब प्रावल्लम होती है тогда कहीं न प्रकट हो जाते हो और मुझे बचा लेते हो अच्छे लोगों पर लिगे है किरते ही इंए कोई अच्छा ही आ जाता है यह तुम्हारे पास था मुझे लगा मैंने इसे खो दिया है अच्छे लोगों का कुछ भी नहीं खोता है अक्ष्मात खो भी जाए तो किसी अच्छे को ही मिलता है तांक्स अगेन कि अगे अगे हैं उस दिन तुमने मेरी जान बचाई और आज मेरी इसद एक लड़की की जान मान कौन बचाता है बता है तुम्हें कि जो दिल के करीद होता है या फिर आगे जाकर दिल के जैसे तैसे अब प्रॉपोस करने का टाइम आहीं गया अब आगे घटने वाला है एक आश्चर जनक किस्सा हाई हाई इतने शान्त क्यों बैठे हो जेके कुछ बोलो न बात करने के लिए तो बहुत कुछ है लेकिन क्या बोलो कुछ आ नहीं रहा है क्या क्या तुम्हारा ब्लड ग्रूप क्या है ए पॉजिटिव मेरा बी पॉजिटिव ये क्यों पोच रहे हो एक्चुली भगवान ने सबको एक ही रंग का खून दे कर ब्लड ग्रूप अलग अलग बनाया पता है क्यों नहीं पता नहीं जानती हो मुझे लगा तुम एडूकेटेड हो तुम्हें पता होगा मैं लॉयर हूँ डॉक्टर नहीं ये सामान ये ज्यान है वे ज्यान नहीं ठीक है अब बताओ क्यों है ऐसा वेरी सिंपल अगर सबका ग्रूप एक ही बनाया होता बेचारे मच्चरों को वराइटी नहीं मिलती एक ही टेस्ट से बोड हो जाते इसलिए भगवान ने सबको अलग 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 ब्लड ग्रूप मच्चरों की वज़े से ऐसे क्या देख रहे हो जी क्या देखने का मन कर रहा है इसलिए देख रहा हूँ ज्यादा देर देखूंगा तो कोई केस कर दोगी क्या एक कमान जेकर उस समय तुम अन्नोन थे एक अन्जान इंसान और अब वेल नोन बहुत करीब इंसान clear heart is the real beauty of life कहते है न वो clear heart मैंने तुम्हारे पास देखा है जब से तुमसे मिली हूँ मेरी दुनिया बिलकुल नगीन हो गई है तुम्हारे साथ lifelong secure रहोंगी ऐसी मेरी strong feeling है I'm in love with you JK और एक और बात तुम्हारे आने से मेरी जिन्दगी कलरफुल तो हो गई है लेकिन मेरी आने से तुम्हारी कलरफुल जिन्दगी ब्लाक और वाइट नहोंगीन हो जाए ऐसा मुझे डर है मुझे एक बीमारी है बीमारी? नाइटोफोबिया क्या? नाइटोफोबिया? हाँ जेके ये बीमारी कैसे हूँ यही ना मेरा बहुत सुन्दर सा परिवार था मेरे ममी पापा दोनों आडवुकेट थे मेरे ममी पापा मुझे जितना प्यार करते थे उतना ही अपने प्रोफेशन से भी प्यार करते थे खलत करने वालों को पनिश्मेंट दिलाने तक वो शान्त नहीं बैठे थे रगुवी और उसका भाई विठल भी उनी में से एक थे और सजा काटने के बाद मेरे ममी पापा से बदला लेने के लिए एक रात का इंतिजार कर रहे थे कि अधिशन कर रहे हो ओडर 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 लायर विश्माच जी ने अपने पूरी शक्ति लगा कर हम खतरनाथ मुझरिमों को जेल के अंदर करके बहुत बड़ा जुर्म किया है इसी लिए यह अन्यायाल है अब तुम्हें और तुम्हारा साथ देने वाले तुम्हारी श्रीमती पत्नी को फीच सड़क पर मार डालने की सजा सुनाती है नहीं कुछ मत करो मेरे पती को छोड़ दो इने अच्छा सती सालित्री हो तो पहले तुम्हें मार डालूं क्या यह कालेश्वर है तुम दोनों पती पत्नी को एक साथ से उपर भेज रहा हूं वहीं साथ में रहना हाँ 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 और तब से यह बिमारी मेरे साथ साथ चल रही है पर खुशी की बात तो यह है कि जब से तुम मेरी जिंदगी में आये हो मुझे रात में अब कम डर लगने लगा है तुम मेरे साथ रहोगे तो शायद मैं भी नॉमल लोगों की तरह जिंदगी जी पाऊंगी ऐसा मुझे लगता है मुझे मेरे प्यार को तुम अपनाओगे क्या वो कोई बात नहीं तुम महराम से सोच कर अपना फैसला बताना अगर तुम हां कहोगे तो आल बीदे हापिएस परसन अफ प्लानेट तो इसमें सोचने वाली बात क्या है पैसा कुमे के पास जाता है लेकिन जब कुमा खुद पैसे के पास आजी तो तुझे क्या प्राबलम हो रही है इस नॉट गूड यो नो नाइटोफोबिया मतलब जिसे रात में डर लगता है यही ना देख रात के समय जब लड़कियां लड़कों को देखनी है तो सब को डर लगता है हाला कि इसको थुड़ा ज़ादा है तुझे देख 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 कम हो जाएगा क्या मतलब धीर धीर ठीक हो जाएगा मतलब रात में उसका सिकुरिटी गार्ट बनू जो वो चाती है बन जाओ वाट्स रॉंग मैं अच्छा ही तो है ऐसा मोका बार बार नहीं मिलता इंग यह कभी ठीक ना होने वाली बीमारी है ऐसा प्यार है तेरा तुसे शादी के कि बार रहा है जैसे तुझाना के उंडाने पकड़ लिया हो शी के तू एक भालू के शरीर से सौब भी जड़ जाए ना तो कोई बड़ी बात नहीं पर किसी टकले इंसान के सर से एक भी बाल जड़ जड़ जाए ना तो वो बहुत बड़ी बात होती है पताए मैं इस श्य देहकर मेरे तो पीछे पड़ गए लेकिन मैं ऐसे वैसे किसी लड़की को अपनी बहु बना लू शहर से बड़ी डिग्री लेकर आया है मेरा बेटा और वो डिग्री पाने के लिए उसने कितनी महनत किये पता है सच में? कितनी? अरे कॉलेज़ वाले तो उसे अड्मिशन नहीं दे रहे थे क्या आपका बेटा इतना कमजोर है? मेरे सुन्दर बेटे को कॉलेज़ में अड्मिशन देने से कही कॉलेज़ की लड़किया विगड़ न जाया ऐसे डर था उन्हें अरे ये सब तो कुछ भी नहीं है स्पोर्स में फर्स्ट कराटे चेंपियन है डांस और ड्रामा में तो हमेशा गोल्ड मेडलिस्ट रहा है मेरे बेटा किसी भी फिल्ड में आप उसको टच भी नहीं कर सकते हैं बताइए न क्या मैं आपको पसंद हूँ ये रिष्टा अगर आपको मन्जूर है तो मुझे भी ओके है अरे आज कल मुश्किल से दसवी पास करने वाले कभी इस लड़की के साथ, कभी उस लड़की के साथ आवारा गर्दी करते हुए देर रात तक उसके साथ धूना फिरना ये सब चलता ही रहता है लेकिन मेरा बेटा सूरज जलते ही जो घर पर आता है न उसके बाद अगले दिन तक सूरज उख गया तब उठाने पर उठता है आपके पती का ये बहुत बढ़ा दूद आपके बेटे में भी मौझूद है हा न और इसके साथ मेरे बेटी में एक महान गुन भी है मेरा घर अगर आख से जलकर राख क्यों न हो जाए लेकिन वो जूट कभी नहीं बोलता है सा बेटा है मेरा मुझे आपको कुछ बताना है ऐसे लड़के का मिलना तो हमारा सौभाग्य है बहन अभी से कुछ फैसला मत करो पापा मुझे लड़का पसल नहीं है ममी वर्काउट नहीं हुआ घर चलते हैं अरे क्या वर्काउट नहीं हुआ अपनी बेटी से ही पूछ लो संदेटा आज अगर तुने ये कहा कि मुझे लड़की से अकेले में बात करनी है तो मैं तेरी जबान खीच कर रख दूं ये समझे लड़का लड़की परसनली बात करना चाहते हैं तो औरत उनके बीच में क्या कर रही है अब वो उसके घर की बहु बनेगी तो होगी कोई ज़रूरी बात वो कहना की मैं बताती हूँ न परसनल मतलब दो लोग बीच में तीसरे को नहीं घुसना चाहिए अरे मुझे चुप होगी ज़रा क्या मुझे कुछ बताना है क्यूं बेटा मैं मर जाओंगी पर इससे शाधी नहीं क गूंगी बापा निकल जा निकल जा गधे बेटी को घर से निकाल दिया लोग मेरी बुराइद करेंगी तो करने दो वो में सहल हणी लेकिन तु निकल जा आथसे इस घर में तेरी लिए कोई जगन ले शबusta मैंने तुझसे क्या मांगा तेल ला कर दे घी ला कर दे ये सब मांगा अरे किसी लड़की को देखने जाता है तो अपना मूँ बंचू नहीं रखता मुझमें ये वीकनेस है मुझमें वो वीकनेस है तुझे हरीश्चंद्र का पाठ पढ़ने को कहा था अरे जो लोग ठीक से मर्द भी नहीं दिखते वो लोग आराम से शादी करके निशादी शुदा जिंदगी चला रहे है ना अरे तुझ में इसे कौन सी महा वीकनेस है अरे ये वीकनेस तुदरे बाप में बिखी ना तुझे घर घर ले जाकर अपनी बेज़दी करवाने का अर्कुछ नहीं है और एक बात सुन ले अब आगे तेरी जिंदगी में अगर कोई लड़की आये तो उसे यह सच नहीं बताएगा मेरी कसम खा मेरी कसम अ ममी यह सब ठीक है लेकर कसम क्यों इसे वापस ले लो क्या वापस ले लो इस वाश्ती छोड़िए अरे मेरी बात सुनेगा पहले क्या सुनु तेरी बात वो ना मुझे तुझे मुझे रात के समय दिखाए नहीं देता अंधा हो जाता हूं मैं कि मुझे पैदा करने वाले मेरे माबाप की कसम एचल हाथ अड़ा ना सुबह जब तेरे पास आया तो तेरे बदन से बदबू आ रही है अब रात होते ही चिपक क्यों रहा है लेकिन मेरा बेटा सूरज ढलते ही जो घर पर आता है ना उसके बाद अगले दिन तक सूरज उग गया तब उठाने पर उठता है जुमका नहीं देख रहा हूँ रिशी के तो फील कर रहा हूँ कितना बड़ा जटका दिया तुने है मैं खुद को बड़ा खिलारी समझता था लेकिन तू तो मुझसे भी बड़ा है हाँ किसी को शक भी नहीं होता तू ये सब कैसे मेंटेन करता है वो तो मेरा टैलेंट है मेरी आखे जरूर कमजोर है लेकिन मेमरी बहुत स्ट्रॉंग है हम दिन में जहां भी जाते हैं अच्छी तरह से सर्वे करके रात को रजिस्टर कर लेते हैं इसलिए रात को प्रॉब्लम नहीं होती है अब देखो मुझे कूछ नहीं दिखाई दे लेकिन फिर भी तुझा देख रहा हूं है ना सही है उसे रात को डर लगता है और तुझे रात में दिखाई नहीं देता है ओ गौड गौड मस्ट बी क्रेजी यूनो मुझे लगा तुम प्रॉब्लम का सलूशन दोगे तुम मसाग उड़ा रहे हो मेरा देखो मेरे राजक को अपने सचा ही ना बता हूं मेरी मा की कसम नहीं बता रहा क्योंकि फ्लैश बैग में तुने अपने मा की कसम खाई थी हां आगे कभी नंदीन को ये बात पता चल गई तुम में बच्चे प्लान कर ले रहा है चुपकर चल बैठ यहां उसके पता चलने के पहले तुमारी अपिश्टोरी डीप तक पहुंच जाएगी दारू में सोड़े की तरह सूपर कॉंबिनेशन होगा उसके बाद बता चलना तो दिल में थोड़ी ठेस लगेगी पर छोड़कर नहीं जाएगी ऐसा क्या ये अब जाके तू सिर्फ हाँ बोल रहा है जेके तुम्हारी आखे ह नहीं तुम्हारी दुश्मन है क्या मतलब तुमने मेरे प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया है ये तुम्हारे बताने से पहले तुम्हारी आखों ने बता दिया मुझे एक्सेप्ट करने वाली तुम्हारी आखों को मुझे कुछ ना कुछ गिफ्ट देना होगा मुझे पता था कि तुम मेरा प्रपोजल एक्सेप्ट कर लोगे इसलिए मेरी तरफ से तुम्हारे लिए एक छोटा सा गिफ्ट मेरी आखों में आखे डाल कर देखने वाली तुम्हारी आख हमेशा सेफ रहनी चाहिए इससे लगाकर अगर तुम रात के समय भी गाड़ी चलाओगे तो सामने से आने वाली गाड़ी की लाइट तुम्हारी आखों पर नहीं पड़ेगी नंदू, क्या ये गिफ्ट मेरे लिए? क्यो? अगर तुम ये लोगे तो बदले में मुझे भी गिफ्ट देना होगा ये ही सोच रहे हो ना टोंट वरी जेके, मैं बाकी लड़कियों की तरह कॉसली गिफ्ट नहीं लोगी वो नहीं ओके ओके, मैं तुम्हारी बात समझ गई सेल्फ रिस्पेक्ट अब तो तुम्हें मुझे कुछ न कुछ देना ही होगा मैसूर पैलेस क्या? रात के समय चामुन्डी हिल से मैसूर पैलेस की जो लाइटिंग होती है वो मुझे देखनी है वो नजरा रात में डर की वज़े से मैंने नहीं देखा तुम दिखाओगे न? हाँ, इसमें क्या है? जरूर दिखाओँगा? तो फिर एक टैक्सी करके चले? क्या? टैक्सी? अगर टैक्सी में ही जाना होता, तो मैं टैक्सी ड्राइवर से प्यार कर लेती मैं जाना चाहती हूँ तुम्हारे साथ बाइक पर बैठकर तुम्हें कसकर पकड़कर, मैसूर की गली-गली में घूमकर, आकर मैं चामुन्दा हिल्स को जाकर, मैसूर पहले सको जीब भार के देखकर, पूरे मैसूर को बताओं कि मुझे मेरा प्यार मिल गया है अब मुझे राच से डर नहीं लगता कहकर, जोर-जोर से चिलाना चाहती हूँ यार मतला दोस्तु, तुछी दो दिन खाना भी खिलाए था साले कमी ने, माइनस और प्लास बाबाजी का ठुलू, कहां है प्रोब्लेम, तुने हा करने को बोला, मैंने हा कर दिया, अब बता क्या करूँ तु लड़की को इतना पसंद करता ही, यही सोच के बोल दिया था, उसे रात में डर लगता, तुने बताया था, लेकिन रात में बाई के घुमे के मुझे क्या मालूम अरे, अब वो, अब वो मुझसे कितना एक्स्पेक्टेशन कर रही है, यह पता भी है तुझे जिसे साइकल चलानी नहीं आती, उसे पाइलिट समझ के बैटी है, वो समझो तु रो मत या, तुझे देख के मुझे भी रोना जाएगा मुझे असली पे जो कुछ देख रहा है, मैंने आज तक देखा रहे हैं यहाँ तक कि सीडी पे भी, कुछ ने कुछ करेंगे लड़कियों के तरह मत रो यार, जहाँ चाह होती है, वही रा होती है, हिम्मत मत हरो भाई, वी विल डू, सम्झिंग डूट, हाँ, या, हाँ इस परिशानी के बीच ये लंगूर कहां से आ गया, अब क्या करूँ इसक करने से निडरा इसका इजार करने से निडर इस लंगूर से डर रहा है तू, आप चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाया उधर से इधर हो जाया तू उस लड़की को रात में भाईक बल लेकर ही जाए, हम्म अब में देज़िया जबल जबल गया तूँको, आरे कुछ नहीं भाई, यह बोल रहा है कि पूरे डिस्ट्रिक में सिर्फ दो लोगों कोही लड़की नहीं मिली थी, एक तुझे मुझे, अब तुझे भी लड़की मिल गई है यह मुझसे बदाश्ट नहीं हो रहा है और मैं कुछ भी उल्टा सीधा करके तेरे और तेरे प्यार के बीच दरार डाल दूँगा ऐसी वात है गया हेलो ए काले सुबरमें तू क्या तेरा बाप और तेरे बाप का बाप भी इसका एक बाल तक नहीं उकार करता है राथ की बाइक राड़िंग के लिए तुम तायार हो जाओ क्या यार एकड़ परफेक्टली फॉलो कर रहा है अगर तू ऐसे फॉलो करता रहा तो ती खायक देने वाले से भी तू रेस जीत सकता है घर जाकर जी भर कर तारीफ कर लेना अभी तू ठीक से रास्ता बता तू इतना दी में क्यों बोल रहा है नंदनी ने तू एरफोन लगाया फिर्वा कैसे सुनेगी ए उसने एरफोन लगाया तो क्या मैं चिला कर बोलू ओके आगे ब्रेकर है तू ज़रा ध्यान से चला ओके ओके ब्रेकर के जटके पे कुछ तैच हुआ या नहीं वो देखो कितना सुद्धर है ना हाँ बहुत बाई हम लोग अभी चामुंटी हिल्स मिंटर कर रहे हैं तू मुझे द्यान से फॉलो करना अच्छा मैं पहाड पर कैसे चड़ूंगा इतने ट्रैफिक में मैंनेज कर लिया यह पहाड क्या आराम से कर लेगा चला जा ठीक है तुझे जहां आना था मैं ले आया हूं उसे जो भी दिखाना है वो दिखाकर सेबली वापस आजा मैं यहीं इंतजार कर रहा हूं ओके आतर अधिए आतर बाप्रे वह थाइस वह थाएस वह थाइस पर्फिक में आपाइस मैं आज कितनी खुश हूँ पता है तुम मैं भी बहुत खुश हूँ मेरे पास बोलने के लिए तो कोई शब्दी नहीं है मैंने तुमें गिफ्ट किया है इसका मतलब यह काउगल हमेशे लगा कर रखोगे पहले ही से उतारो और रात में इस पालस की ब्यूटी देखो तुमने बोला इसलिए मैं उतार रहा हूँ वाव इतनी ब्यूटीफुल जगा तो मैंने लाइफ में नहीं देखी है अच्छा वहाँ देखो वो जो लेफ्ट में एक लाइट है ना उसके बिल्कुल सिंटर में एक लाइट ओफ है अकर वो भी जल रही होती ना तो क्या बताओं क्या मस्त लगती वाव रे कितनी शार पाख है तुमारी मेरी शापनिस क्या है वो मैं ही जानता हूँ मेरी इतने सालों का सपना आज तुमने पूरा किया जेके लव यू जेके हुआ जिए वे तु नंदनी के साथ डुएट नहीं गा रहे गया डुएट क्या घंटा गाऊंगा मैं हलो अरे यार दिन पे दिन इसके नाइट प्लैंस बढ़ते ही जा रहे है कल बोल रही थी मुझे नाइट में पैलेस की लाइट देखनी है और आज रात को डिनर के लिए बोल रही है लड़किया रात में खाना खाना चाहती है उनकी बेसिक खोईश होती है एक अच्छे होटल में ले जाकर खाना खिला दे अब खिलाना तो पड़े गाई ना इसलिए उसे रात में कैसे मैनेज करना होगा अभी से उस होटल में आकर हर जगा का सर्वे करके एक दो कदम ऐसे ऐसे करके ना प्राहूं अभी ओके, all the best and बस हाई जेकर, बैठो क्या बताओं तुम इस ड्रेस में मस्त लग रही हो एक दम हलो, मैं यहां हूँ, वहां क्या देख रहे हूँ जो चीज अच्छी है तो अच्छी है जहां दिखे बोल दो हां है ना, एक दम सही कहां इसमें चंद्रा सर, मेरा नाम इंड्रा है सर हां, चंद्रा को बुलाओ, वो नहीं है सर क्या, चंद्रा नहीं है अब आपको मैं क्या बताओं सर, कोई बेवकूफ आकर उसे 500 रुपे के टिप देकर चला गया तब ही से वो दारु पी कर चथ पर उल्टा सोया हुआ है सर क्या, पूरे प्लैन का कचुंबर बना दिया सॉरी सर, हमारे होटल में वो नहीं मिलता सर मेन्यू आ तो क्या खाऊगे जे के मैं मेरे लिए लिए लिएócा है तूमारे लिए सिधा ह३ाँ तूमारे लिए मेने तुमारेत की ग्ष्टो ना आपके लिए एक लेमन सोडा क्या लेमन सोडा स्टामक अपसेट ए नंदू इधर आउ तीरा बंदा हॉट तो है ही साथ में दमाल भी है हमें खाने पे बुलाया और खुछ सोडा पी रहा है एक्शली कहा है ना इस होटल का मैं रेग्यूलर कस्टमर हूँ हमेशा मुझे चंद्रा ही सर्फ करता है आज ही धोका दे गया कोई बात नहीं जेके कोई भी सर्फ करें उससे क्या यह तो तुम अभी समझ नहीं पाओगी थाठी दिन बात खोदी समझ जाओगी पर हैं चंद्रा यह ना वो लेमन सोड़ा हमेशा मेरे लेफ्ट में ही रखता था है मने लेफ्ट में हें सर्फ करक करक करे तुमने भी लिफ्ट में रखता है कम ओन, जल्दी जल्दी खाओ अभी तो शुरू भी नहीं किया है, इतनी जलबाजी किसली है अभी क्या है न, खाना ठंडा हो जाएगा तो उसमें क्या मजा आएगा, यह आप ही बताईए ठाली सामने रखकर जादा देर बैठना नहीं चाहिए, ऐसा मेरे दादा जी कहते थे ओके, ओके शबरी जेके, शबरी को हिच्च किया आ रही है और तुम चुपचा बैठे हुए हो, पानी दो न जेके, पानी के बदले तुम सॉस क्यों दे रहे हो अरे, ये क्या कर रहा हूँ मैं मैंने चिली सॉसी दिया है, सॉस खा लेने से हिच्च की तुरंद बंद हो जाती है ये लोहा ही लोहा को काटता है, ये सुना है न, वैसे ही मिर्च को मिर्च ही मारता है ये मेरा परसनल एक्स्पिरियंस है, हिच्च की रुख जाएगी, खाओ खाओ, खाओ ना, मैं बोल रहा हूँ खाओ ना कम ओन, कम ओन आइसे, हाँ वन्टरफूल, जेके, सच में मेरे हिच्च की रुख गई, तुम तो जीनियस हो, हो तो मुझे ही पता है, जीनियस हो के जानवर हो, यहाँ ज्यादा दे रहा तो बक्का में पकड़ा जाओंगा, जल्दी निकलना होगा मैं थोड़ा रेस्ट्रूम होका रहता हूँ, आप लोग जल्दी यल्दी खाना खा लीजिए क्या होगा, जेके, क्या होगा, एनी प्रॉब्लम? स्टमक प्रॉब्लम है, और थोड़ा लूज मोशन भी है कोई बात नहीं, इस बात को इतना सीरियसली कह लेना शबरी, लूज मोशन को कोई इतना सीरियसली देता है क्या? बिहेवियो स्टमक, कोई बात नहीं, किसी और दे मिलकर साथ में डिनर करेंगे ठीक है? तो बिल मंगा लूँ, इंद्रा, बिल, आप लोग निकलिये तुम? वो मुझे थोड़ा काम है वही रेस्ट रूम प्रोब्लम? हाँ, वही वही हाँ कोई बात नहीं, हम चलते हैं चलो न न थी ठीक है ध्यान से जाना हा बाई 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 सर, बी कितना होए तुम ही बता दो 9.30 सर हाँ कीप दे चेंज पांच सो रुपे दिये इसमें भी चेंज चाहिए क्या? मिल 930 रुपे का है सर ये लो ये लो हजार का नोट इंद्रा वो चंद्रा कहा मिलेगा बताया था तुमने क्यों सर वो पांच रुपे जो एडवांस टीप देने वाला बेवकूफ वो मैं ही हूँ हुआ मुझे धोका देता है चंद्रा रुप बताता हूं तुझे अधर करें अरे साहब को क्या हुआ देखो किसी ने को दी बाप देखो कोई दिखने रहा है चंद्रा कहा हो तुम चंद्रा जिसे दिखाई नहीं देता उसे धोका देकर दारू पिकर यहां पड़ा है मैं तुझे छोड़ दूँगा सोचाए ना रुख तुझे बताता मुझ चंद्रा पांच रुपे के लिए तुने मुझे पचास किलो मिनट की दौड लगवाई है तो यह पैसे छोड़ूँगा नहीं मैं स्मॉर डलूँगा तुझे लगता है हाथ में गन आ गई यह कैसे आ गई यहां पर पैसे वैसे गई भाण में भाग लेए यहां से अरे बाप्रे जिंदर हैगा तो पैसे बहुत कमाएगा अभी निकाल लेए यहां से नहीं तो फस जाएगा है माता जोती लक्षमी मज़े सुध बुद्धी देना हाँ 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 साइड में जा रहें मिस्टर बिन हाँ नमस्कार मैसूर का सबसे बड़ा होटल प्राइम की छट पर रात को दस बजे पुलीस जिसे 15 सालों से ढून रही थी वो रियल इस्टेट का गुरू इस शहर का सबसे बड़ा डॉन जिसका नाम रगुवीर है उसकी किसी शाप शूटर ने माते पर गोली मार कर हत्या कर दी अरे बाफु आज के शूट करना तो बच्चों का खेल है ऐसा पुलिस का मानना है अब इसके आगे की छान बीन चल रही है लेकिन इस बारे में अभी तपुलिस को कोई खो सबुत नहीं मिला है पुलिस की नजर बहुत ही तेज है ऐसा पुलिस का मानना है तो कोई महारती है तब तो मैं होई नहीं सकता पुलिस ने जो फोटो दी है वो गुंडा इस तरह दिखाई देता है चैर फूर जितना लंबा अच्छे कद वाला ये लड़का एकदम मासूम सा दिखने वाला है इस पर कोई भी शक नहीं कर सकता है ओ मासूम सा दिखता है तू मेरी नजरों में पता है कैसे दिख रहा है गधे की तरह इसलिए बस टॉप रेलवे स्टेशन और एरपोर्ट पर पुलिस का कड़ा बंदो बस्त किया है पहले पहले पकड़ो इस गुंडे को पहले जो भी द देखो अरे तिरी तुप ए कहां पी कर पड़ा था अब तक ए खुनी कहीं का इतना बड़ा कान करके आराम से बैठके खुद की निउस देखे मज़े ले रहा है तू हाँ कंफर्म तुने पी रखी है मैं कैसे टीवी देखू मैं तो बस सुन रहा हूं ए मुह बंद कर अपन क्या अबे कुछ भी बोले जा रहा है तुँ यार इतनी देर से निउस देख या इतना शरीफ बने की एक्टिंग मेरे सामने मत कर ला पालन पोशन तो लक्ष्मिपूर में हुआ है और वो तो दुबई में राज करता था दुबई और लक्ष्मिपूर के क्या कनेक्षन है तुने मोहंदास को क्यों मार डाला अरे मैं एकून क्यों करूंगा किसी का वो कोई शाप शूटर है देखो उसकी फोटो भी टीवी पर इंसान है निशाना लगा कर मालने में वह बहुत बढ़ा महारती है अब लोगों के बीच में रहकर वो यह सारे काम कर रहा है ये की बार पहले भी हमारे हाथ लगा था लेकिन ये किसी नै किसी तरह से जूट गया लेकिन इस बार मेंसे अंदर के विइना नहीं है मेरे भाईया को मारने वाला इस धर्ती पर जिन्दा नहीं रहना चाहिए मुझे अभी इंडिया जाना है अरेंज करो जुलिया जो ओश्ममत इस स्टेट की पुलिस तो मैं हर जगह ढूण रही है पुलिस की ढर से क्या मैं हाथ पे हाथ धरके बैठा रहा हूँ किसी पिल्य ने मेरे भाई को सरे आम माठा ला मेरे भाई ने मेरे लिए क्या क्या नहीं किया था आज मैंने भाईय को सर आपके दुख का मुझे एहसास है हमारे सीनियर को जिसने मारा उसे मौत की निन्द सुला देना यहीं चाहते हैं ना मैं सूर में हमारे लड़के उसे आधे घंटे में ही ठोक देंगे नौ उस शॉप शूटर को मैं अपने हाथ हो से मारना चाहता हूँ अपने आदमिया को बोलो कि उसकी डिटेल कलेट करके मुझे दे मतलब रगुवीर को मारने वाले तुम हो अरे हाँ सर तुझे क्या लगता है मैं कली लालबाक से आया हूँ पेपर में टीवी में हर निउज में उस चिकने की फोटो चपी हुई और तू कहता है मैंने मारा तो मैं विश्वास कर लूँगा क्या वो सब जूट है सर जब उसे दिखाई नहीं देता तो वो खून कहां से करेगा ये देखो भाई तुम मुझे मेरा पेमेंट नहीं दोगे तो भी चलेगा उससे मुझे कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन भाई मेरे काम को अंडरेस्टिमेट मत करना सर जी मोहन दास के ठीक माथे पर निशाना लगा के मैंने उड़ाया उसे मुझे मेरे कंकी कसम कंकी कसम खाकर कहता है तो मुझे मानना पड़ेगा पर मुझे रिश्वास नहीं है सर जी सर जी आपको कैसे समझाओ समझ भी नहीं आ रहा है जान हतेली पर रखकर रिस्क वाला काम किया है मैंने समझीए सर अच्छा सुन पेमेंट की बात है ना डबल पेमेंट ले ले डबल पेमेंट अरे हाँ डबल पेमेंट वैसे भी तु निशाना लगाने में तो और लोगों से एक्सपर्ट है ही इतने दिनों से विठल दास दुबई में चुपा बैठा था जैसे ही वो ये न्यू सुनेगा तुरंत बाहर निकलाएगा उसी समय उसको भी टपका डालना क्या? विठल दास को भी मारना है? यो? विठल के नाम से डर गए? मैंने किसी भी काम के लिए किसी को ना बोलना नहीं सिखाए सर मैं हार नहीं मानूंगा विठल दास को भी खतम करूंगा और उससे भी पहले जिसने मेरा नाम खराब किया है न उस फेक शाप शूटर को सर पे गोली मार के खतम करूंगा डालो भाई मार डालो पेमेंट रेड़ी रखना सर जी डबल पेमेंट पता ने सुबह से पागल अत्मी बोल रहा है मिलना है मिलना है उसे अंदर भेज दूं क्या अब भेजो उसे अंदर ठीक है सरा केसका मुध देखा था सुबह मैंने क्या चाहिए सिग्णल दिखा रहा है ऐसा सिग्णल देखा है ऐसा भी देखा है और ये निदेखा क्या होता खकिष स特व इनका मतलब है नाघ सिर्फ झाला ःक क्या धिंट है बूलनी सकता है क्या अच्छा चल कोई बात नहीं, यह बता यहां क्यों आया है, यह सब क्या है, यह यह तो sharshooter केک फोटो दिखा रहा है, यार किसे पाला पड़ गया,too shins crash सर वो sharshooter इसका करीभी दोस्त है, शा बोल रहा है क्या बोल रहा है कुछ समझ में नहीं आ रहा अरे पूछना क्या बोल रहा है सर वो जो शार्प शूटर है ना उसे रात को दिखाई नहीं देता ऐसा पोल रहा है कुछे तो मैं एक लगाऊं आना तो तेरी बची कुछे जबान भी हाथ में आ जाएगी और अंपिक शूटर से भी ज्यादा तेज नजर है उसने डॉन को मारा था और तू बताता है कि उसे रात को नजर नहीं आता है ऐसी धुलाई करूँ आ तेरी में क्या है इतना भी नहीं समझ पाएं सर वह जहां रहता है वहां लेजाने की बात कर रहा है अच्छा इसा है क्या तो दिखाएगा तू संत्यार हो जाओ रहे है हमी चल भी सब्सक्रा ये तो यह ही पर कड़ा है सर अरे तु आं क्यों कड़ा आब अब क्या बोल रहें सर जगा प्रॉब्लम में है कानून को क्यों ले रहे हैं अच्छा ठीक है बिठा इसे तुम लोग पीछे बैठो रहे पीछे आजाओ जल्दी अरे कहां रहे आया तु यह क्या हो साहब अरे तुम यहाँ सर्प्राइज विजिट है क्या वोड़ाफोन की तरह मैं जहां जाती हूं मुझे फॉलो करते हैं अरे क्या साहब जी अब तक तो अके लिए आते थे आज देखो पुरी टीम को साथ लेकर आये हो मैं यहां इसलिए आया हूं क्योंकि मुझे तेस्ट मैच खिलना है क्या वो क्या है आज टाइम नहीं है ट्विंटी ट्विंटी चलेगा क्या यह चिंपांजी कौन है थर्ड अरे क्या मुझे देख रहे हैं बहुत अच्छी बात है सूपर बैटिंग कर सकते हैं टॉस डालेंगे क्या अरे टॉस कोई भी जीते बैटिंग तो आप ही करेंगे ना टाइम वेस्ट क्यों कर रहे हो चलो ना फर्स्ट बैट्समें मैं हूँ ठीक है सर जी आपकी जगह पर मैं जाता हूँ है शार्प शूटर का घर दिखाऊंगा बोल कर इसके घर में लेकर आया है तू अरे साहब जी आप उस पर क्यों बरेस रहे हो सब कुछ तो ठीक है ना लगता है साहब जी आज आप फॉर्म में नहीं हो सुन रहा है तू तेरी तो मैं खुद मजा करना है इसलिए मुझे यहां पकड़कर लिया है ट्वंटी ट्वंटी मैच बॉल रही है वह यांखे यहां के लोगों को बाहर करके यहां मुझे लेकर आया है तू अरे पूरी दुनिया आ जाए तो भी ना सामना कर लूँगा पर अभी नंदिनी आने वाली है उसका सामना कैसे करूं वैसे भी उसे गलत करने वाले बिल्कुल भी पसंद नहीं है देख तू बिल्कुल चिंता मत कर नंदनी जब आए कि तूसे कुल कर सारी बाते बता देंगे मेरा मतलब सब ठीक से बता देंगे लगता हूँ आ गई यहां कोई गुलाबी शराबी ने रिचलियां से अरे रुको तो भाई गुलाबी नहीं हुई तो क्या हुआ जलेबी तो होगी ना जलेबी कौन मुझे तो जलेबी भी चलेगी पॉरज चैंज नमजा आ जाएगा ए भाई तुने सुना ना यह क्या कह रहा है जाके जली से कपड़े पहन ले नहीं तो यह तेरा बलतकार करने के लिए बोल रहा है क्या का छी हलो पहले इसे बाहर करके दरवाजा ठीक से बंद कर जा भाई य सबसे अच्छी और सेफ जगह यही है थोड़ा अड़ेक्ट करो सेफ है की नहीं क्या पता है अब नंदनी आगी लगता है मैं देख के आता हूं आप कौन होगा इस उमर में खड़ा तो होनी पा करा है अगर कुछ दिर और यहां खड़े रहे ना मडर कर दूंगा मेरे बारे में जो बोलना है बोल ले मेरे उमर के बारे में बोला तो ठीक नहीं होगा अभी भी मैं तुछ से ज्यादा ताकत रखता हूं मलिका को बुला नरे शराफत के साथ यहां से निकल जाओ वरना अ जवानी उच्छाल मार रही है यह से नहीं महनेगा इसका कुछ उपाय करता हूं रुक जाओ रुक मैं बताता हूं कि मैं चाहूं कि सिस्टर एक्चुली वह क्या हो कि तुम जाओ आउट आए चला जाता हूं नंदिनी वो बात मत करो गलत गलत ही है गलती कोई भी करे उसे सजा मिलनी ही चाहिए हाँ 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 बी केफुल मैंने सोचा था डॉट गेम किलके दूसे पैसे कमामगार लेकिन तू तो लड़की के आथ हो बाहरा गया तू तो एकदम ठीक है उसने तुझे गोली का हमारी बता रहा देखो इधर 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 अरे तू जो सीन सोच रहा है वैसक कुछ नहीं हुआ या तो कुछ और चल रहा था नंदिनी उस दिन क्या हुआ कि बात मत करो गलत गलत ही है गलती कोई भी करे उसे सजा मिलनी ही चाहिए मुझे सब पता है मैंने तुम जैसा साथी बाने के लिए सो नहीं हजार जन्मों में पुर्ने किया होगा मैंने बस दो मिनिट के फ्लाश बैक में मेरे ममी पापा को डॉन ने मार दिया था तुम्हें बताया लेकिं तुमने तो मेरी खातिर उन दोनों में से एक को ढूनकर मार डाला हम सो प्राउड iner तुम इतने बहादुर होगे ने कभी नहीं सुचा था तुम जब भी कहते थे मैं तुमारे साथ हूँ मैं तुमारे साथ हूँ मुझे समझ ही नहीं आता था बत तुम जो भी काम करोगे उसको जरूर कोई कारण होगा पता था पर जेके तुमने मुझे बहुत डिसिपॉइंट किया है मुझे टीट देकर घर भेजकर रगुवीर को मार डाला उसे मेरी आखों के सामने मारते तो मुझे ज्यादा खुशी होती नंदू, मेरा और मोहंदास के खुन में मेरा कोई हाथ नहीं है तुमारा हाथ नहीं है, मैं ये कोट में प्रूफ कर दूँगी ये responsibility मेरी है आखिर मैं lawyer किसलिए हूँ हमारा next target है उस रगुवीर का भाई विठल उसे भी खत्म करना होगा लोगों को परिशान करने वालों को इस धर्ती पर जीने का कोई हग नहीं उस विठल को मारोगे न मारूंगा, जरूर मारूंगा तुमारे लिए तो जरूर मारूंगा कहीं भी छुपा हो, उसे मार डालूगा मैं अरे तेरी तुप, तुझे मारेगा, वो रोड का भीकारी है क्या डान है, उसकी तरफ नजर भी उठाएगा तो काट कर रख देगा और तुझे रात के समय दिखाई भी नहीं देता है, याद है न तो क्या हुआ, नंदिनी के खुशी के लिए मैं विटल दास को जरूर मारूंगा बाप रेट, तुझे देख के मुझे बहुत डर लग रहा है, मैं सारी सचाई आके नंदिनी को बता देता हुआ रिशी के तू, तू अभी नंदिनी को कुछ नहीं बताएगा, मेरी कसम तू ने कसम देकर दोस्ती के बंधर में बांद दिया, आज नहीं बताऊंगा तो कल बताऊंगा, तुझे मेरी कसम हे नंदू, ये सब क्या है, इस तरह से खाना पिना छोड़ देने से किसी समस्या का हल नहीं मिलता, क्या नंदिनी क्या करूँ शबरी, छेकर को बचाने के लिए कोई पॉइंट नहीं मिल रहा मुझे, सारे दर्वाजे बंध नजर आ रहे हैं देखो, दर्वाजे बंध हुए है, तो कोई ना कोई खिड़की जरूर खुलेगी, सारे खिड़किया भी बंध हैं, अरे, विंडोज ग्लोज हुए है, तो कोई ना कोई वेंटिलेटर खुलेगा, लो कॉफी पीलो, तांक यू, तरह देखो तो कौन है कौन हो आप, क्या चाहिए आपको? तो आप साप में चाने करें, लेकिन आपका साप तो नहीं दिखाए दे रहा ये क्या दिखा रहे हो? कहा जा रहे हो तुँ? है, क्या चाहिए तुम्हें, नंदू सरा देखो तो, मुझे ये कौन है? है, सुरो, निकलो यहां से, क्या बोल प्राएंगे? ए, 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 चल, निकल यहां से तुम जिस लड़के से प्यार करती हो उसे रात में दिखाए नहीं देता? क्या? रात के समय जेके को दिखाए नहीं देता? ए, नंदू, मैंने बोला था ना भगवान है, कहा था मैंने, खिड के यहां दरवाजे बंद हो जाएंगे, तो वेंटिलेटर जरूर खुलेगा, यह वेंटिलेटर बनकर आया है, वेंटिलेटर? देखो, जब अच्छा समय आता है, तब बुरे से बुरा आदमी भी हमें अ लेकिन जेके को रात में दिखाएं नहीं देता, यह बात अगर हम कोट में बताएंगे, तो हम ज़रूर चीज जाएंगे, यह यहीं बताने के लिए यहां है, उन भी रात के समय हुआ था, सूपर आइडिया, शबली, तुम तब तक इनका मूँ मीचा करो, अब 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 अ आज कुछ भी हो जाएं, मैं बता के रहूँगा, हे नंदनी, हे रिशी, तुम्हे एक बार बताओ, रात के समय जेके को दिखाएं नहीं देता है, उसने रगुवीर का कुण नहीं किया है, नंदनी, तुम्हें यहीं बात तो इसे बताने हैं, लेकिन यह तो जान के खुद ना चलिया, इसे कैसे बता चलिया, रिशी, चलो तुम भी आ गए, एक बिनिट रुका, ओहो, आओ ना चल्दी, तुमने हमारी हेल्प की है, अब यह मिठाई का डिबबर रखाओ और जाओ, जाओ ना, ले रो, तु यहां क्या कर रहा है, देखो रिशी, इसे जाने को बोल यह बताना था आपको, तुने बहुत अच्छा काम किया, अब चल निकल ले हांसे, अगर नहीं गया तो पताना मैं क्या करूंगा, जो करना कर ले, जाए हांसे, पागल, उफ, तो दिमाग ही काम निखाता है, रिशी, अरे, अरे, रिशी, वो सच नहीं है, वो जूट है, ड अरे, उसने सच का है, यही बात बताने के रिए तो मैं यहां आया हूँ, जेके को रात के समय दिखाए नहीं देता, या बोल रहे हो, अरे, बाप रे, जेके को सच में रात में दिखाए नहीं देता, अच्छा हुआ, नंदिनी को यह बात पता चल गई न, सुकून मिल गई अरे, ओ, रुशी, लंदिनी को लगा शायद यह कोई आइडिया है, हाँ, बिल्कुल, यह कुछ और ही है, यह कालेक्टरे का आइडिया है, जेके को बाहर निकालने के लिए यह आइडिया वोर्क करेगा, है ना, सर, मतलब, जेके को रात में दिखाए नहीं देता, यह प्र प्रब्लम नहीं है, सर, शबरी रामचंदर डॉक्टर के बहुत क्लोज है, और रामचंदर मेरिकल सर्टिफिकर देने वाले नटराज के बहुत क्लोज है, जाहे जो हो जाए, नंदिनी को यह बात पता नहीं चलनी चाहिए, नहीं तो पेचारी का दिल टूट जाएगा, मेरे बाले में वो सब जानकर उचलने लग गई, यह कैसे हो सकता है, पहले उसे लगता है उसके अंदर कमी हो तो उदास रहती थी, अब उससे पता चल गया कि तुम्हारे अंदर भी कमी है, इक्वल होने की खुशी में अब उन नाचने लगी है, सूपर या, मेरी तो में चली खतम होगी, तैंक स्रिशी केतू, तुमने तो मेरा सर का बोजी उतार दिया, अब आगे नजाने क्या होने वाला है, हे, कहां जा रहे हो तुम, आकर बताता हूं, तुझे तो दिखाई भी नहीं देता, लेकिन तेरे साथ लुका छुपी खेल रहा हूं, कहां पाहे रे तु, तु यहां, सौ साल जीएगा तु, मेरी उमर का तु छोड़, तु अपनी उमर पर थोड़ा अच्छे से ध्यान दे, कोई भी आये तो तुरंद गन उठाने से कुछ नहीं होता है, उसमें बुलेट है या नहीं वो भी तो देख ले, तु देख सकता है क्या, हाँ, मुझे दिखता है बोलूगा तो भी कन्फ्यूज होगा, नहीं दिखता बोलूगा तो भी होगा, मुझे नाइट ब्लाइडनेस है, कन्फ्यूज हो गया ना, कन्फ्यूजन से बाहर निकलो, मेरे पास ज़्यदा टाइम नहीं है, डिरेक्ट पॉइंट पर आता हूँ, वो अपनी बात रहने दे, उससे पहले मेरी बात सुन ले, उस मुहंदास को मारने की जिसने सुपारी दी थी, वो कहता है, मुहंदास को मैंने नहीं मारा, इसलिए सुपारी के पैसे देने में परिशान कर रहा है, और उसकी वज़ा तू है, ये क्या बस, ये कौन सी बड़ पूछ रही है क्या उसकी नजर में महंदास को मारने वाला तू है वो किसी भी वक्त तुझे उठा सकता है थोड़ा संभल के रहना वो मुझे उठाए उससे पहले मैं उससे उठा लूँगा अबे गते उसको मारने के लिए मैंने आल्रेड़ी सुपारी ले लिये प्लान बना है मुझे बताओ मैं उसे खतम करके वो क्रेडिट तुम्हें दूँगा तब होगा हिसाब परावर वह अभी कहा मिलेगा तूने मुझे यहां बुलाया तुम्हें जोश में आतो गया लेकिन यहां पर फाइट होगी सोचकर मेरे हाथ पर कहा पूरे यार अरे फाइट से पहले गाना होता है तूस तूई है क्या शाप शूटर हाँ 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 सब तो ऐसा ही सोच रहे हैं तुम मजाग कर रहा है हाँ भाई से मजाग कर रहा है भाई आप इशारा कीजिए मैं अभी इसकी खोपड़ी में गोली उताते तौँ मेरे भाई को बारने वाला इतनी आसान मौत नहीं बरना चाहिए मज़ा नहीं आएगा यार लखी बॉय तुम्हारी मौत की तारिख तुम्हारे पास आ रही है तुम्हारे मन में जो भी च्छाय हैं उसे पूरी कर लो टाइम इस वेरी शॉर्ट तुम्हारे नकली गंद दिखा कर मार डालेगा मार डालेगा करके हूल दे रहा था तु जानता नहीं मैं कौन हूँ क्या है कि एक्टिंग अगर अच्छी करूँगा तो नेच्रल लगेगा न बॉस तेरी नेच्रिल एक्टिंग तो मुझे भी पसंद आई तुझे मैं छोड़ दूँगा एक बात बता पर तेरे इस परफोर्मेंस के बारे में तेरे बॉस को पता चला तो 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 झाल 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 अगर शिकार आखों के सामने हो तो उसका शिकार किया जा सकता है लेकिन ये तो छुपकर बैटा है तो उसे कैसे वारे कहां ढूड़े उसे सरी कहां सरथ कोपड़ी में कुछ नहीं है सोच कर आपने सार्कंजा करा लिया लेकिन अब उसे ढूंड़ना, उसकी ले, छोड़ दीजे, ऐसा नहीं है मुन्ने, सुमेद, ना जाने मैंने कौन से जनम में कैसा कैसा पाप किया था, जो मैं तेरे साथ आज गया हूँ, जब देखो जब मेरी खिली उड़ाता रहता, ऐसी हालत है, कि अगर तुझे पास में रखो तो मेरा तॉर्चर होता है, और तूर रखो तो मेरी फिक्रेस का धिन्धोरा पीटता रहता है, मैं न निगल सकता हूँ, न उगल सकता हूँ, थू है तुझ में, मैं तेरे आगे ये दोनों हाथ जोडता हूँ, भगवान के लिए चुप वजा मेरे भाए, छोड़िय सब्सक्राबार मेरी नजर के सामने यही खलत है, तू यहा गाय की तरह चर रहा है, उसके लिए डेल्ट सर्प मैद हुआ क्या, अगर फिर से उस शार्पशूटर के पारे में रॉंग इंफॉर्मेशन दी तो तेरी चाह देनुगा क्या मतलब है कि वो मेरे घर में मेरी बेटी को गले लगा का सो रहा है नहीं तो कैन कि बीवी के साथ सोया हुआ है कि अगर अगर अभी उसकी मा के पास जाएंगे तो हम उसको आराम से पकड़ पाएंगे अब तो शाथ सूटर की मा का घरती खाएगा और अगर अगर अब की बार तुने कोई भी कड़बर की तो लाथी में मिर्ची पाउडर भरके मरने तक मारूंगा तुझे मैं अब चल चल क्या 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 ये अरे लेकिन ये तो मेरा है आप तो ठीक है रहा है चल हमारे खांदान से आज तक कोई पुलिस टेशन नहीं गया और ना ही कभी कोई पुलिस हमारे घर पर आई जो आप बोल रहे हैं क्या वो सच है माजी आपको क्या लगता है कि हमारे पास कोई और काम नहीं है गलत मत समझेगा लेकिन आप जो बोल रहे हैं क्या वो वाकई सच है देखिये मा सवर्गवासी हुई अपनी मा की कसम खाकर कहता हूं कि मैं जो बोल रहा हूं वो सच है तो चलिए सब को मेरा नमस्ते आए शर बोलिए अरे जाने दीजे न माजी ये सारी बात इनके सामने अगर बूलिए सुनिए बोलिए रहने दीजिए न बोलिए सर बोलिए न ऐसा है कि इनके बेटे ने एक बहुत बड़े अंदरवर्ड डॉन को मार डाला है किस समय उसने मारा रात के सारी दस बज़े हूं माइक में बोलिए रात के सारे दस बज़े होंगे अमावस की रात को आजी अमावस की रात को ही मारा है अमावस की रात को ही मारा है कितने दूरी पर था यहीं करीब पांच लोगों को बताइए वह कुछ पांच सो मीटर दूर होगा मतलब वो एक तरह का स्पेशल खुणी माला वाकई एक तरह का स्पेशल खुणी है इनको बताइए यह खुण कोई साथारान आदमी कर ही नहीं सकता इंस्पिक्ट्र साब हो गया साइड हो जाईए पंद्रह साल से पुलिस के हाथ जो अंडरवल का डॉन नहीं लग रहा था तो पांसो मीटर दूरी से अमावस्या की रात को मेरे बेटी ने शूट किया है तो उसकी केपैसिटी क्या होगी आप लोगों को पता चलने चाहिए देखिए इसे कहते हैं गाव छोडने से ही तरक्की मेरे बेटे को शेहर बेजने का मेरा मकसद सार्थक हो गया सार्थक हो गया आपने यहां कर सारी बाते बता दी तो मेरे बेटी की केपैसिटी क्या होगी यह सब लोगों को पता चल गई ना इसी दिन का इकतजार कर रही थ वह सब चल क्या रहा है उस दिन तू ऐसा और आज अइसा करके मुझे वैस्टा के घर पर ले गया था इंस्पेक्टर साब, यह आने वाली पीड़ी है, अगर इन सब को मेरे बेटे की कहानी बताएंगे, तो इत्याहस बन जाए गहाँ एक बार बोल दीजे, प्लीज, बोलिये ला, वो, मैं यह कह रहा था कि, वो, इनका जो बेटा है न, वो सर, यह समझ के, आईए, चले, सर, यह हमारी गाउ की सबसे मुख्य जगा है, तो आप यह चाहती है, कि वो बात मैं यहां भी बोलू है न, देखो माताओ, इस माजी के बेटे ने, हो गया न, अब चले, अब कहा जाएंगे सर, जाते समय कभी पूछना नहीं चाहिए, यह पता नहीं है क्या तुझे, चल, अमा, साहब, यह भी आपकी माँ की तरह स्वर्ख के दर्वाजे पर खड़ी हैं, आप इन्हें एक बार बताएंगे तो बस हो जाएगा, यह बात स्वर्ख तक पहुँच जाएगी, प्लीज आपके आगे हाँ जोडती हूँ, प्लीज इने बोली, बताएए न, बताएए न सर, अमा, इनका बेटा एक अफते पहले एक फेमस अंडर वाल डॉन को, रात को सारे दस बजे के सामावस्या की रात को, बात सो मीटर की दूरी से शूट करके माँ डाला, यह किनिस बुक बेक रिकार्ड वन गया है, यह कोई साधारन मर्डर नहीं है, यह स्पेशल मर्डर ह आये हो क्या, कौन से पक्ष से आये हो, सुना क्या बोलेगे, क्या माजी, क्या बो, बुरा मत मानियेका, इनको थोड़ा कम सुनाई देता है, उच्चा सुनती है, थोड़ा उच्चा बोलेंगे न, तो साब सुनाई देगा, तो थोड़ा जोशी, प्लीज, साउंड, यह कोई साधान मुर्णर नहीं है, यह स्पेशल मुर्णर आपको सुलाई दे रहा है कि नहीं? पेंशन देने आये हो क्या? इंस्पेक्टर साप मेरे लिए सिर्फ एक बार सौर से जोर से बुलिए आप बस एक बार लास्ट हाँ जोर से अबार यह स्पेशल मुर्णर है क्या इतने दीरे दीरे बात कर रहे हो थोड़ा जोर से बुलिए मेरा बकरा बना रहे हो तुम लोग इस सब की वज़े वो साला नागा ही है उस ही नहीं क्या है यह सब डॉन कहलाते हो और अम्मा मस्या की रात को तुने मर्डर किया और तो अर्ट तु एक शाप शूटर भी बन गया देखो मा अब परिशान मत हो कल कोट में सब ठीक हो जाएगा तुझे देखने को बहुत मन करता है बिटा घर कब आएगा तुम्हारे लिए एक बहु ढूंड लिया है उसी में आजकल बिजी हूँ सच में बिटा कब मिलवाएगा उससे जल्द से जल्द जल्दिया बिटा मुझे उससे देखने के बहुत मन कर रहा है अभी तुम खाना खाकर आराम से सोजाओ गुड नाइट यूर ओनर कट घर में खड़ा यह अपराधी जेके यानि कि जय किशन नाम के इस आदमी नहीं रखुवीर का खून किया है यह साबित करने के लिए मेरे पास बहुत सारे सबूत हैं मैंने जो सीडी आपको दी है वो फुटेज आप देखेंगे तो आपको सच्चाई का पता खुद बखुद चल जाएगा रात का डीनर करने के लिए दिन में होटल में आने की क्या जरूरत है खाना तो रेस्टूरेंट में खाते हैं लेकिन ये जेके, रिसेप्शन, कॉरिडर, पूल एरिया, स्पोर्ट सेरिया, टेरेस यहां तक की दून हुआ था उस समय कोई दूसरा आदमी लिफ्ट से टेरस तक गया ही नहीं था, गन पर मिले हुए फिंगर प्रिंट्स और खोन से संबंदित फॉरेंसिक रिपोर्ट आपके सामने ही है, इतने सारे सबूत होने के बाद मुल्जिम को अपरादी साबित करने के लिए और सबूत की जरूरत नहीं है, इसलिए इस कातिल को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए, यही मैं गुजारिश करूँगा Objection Your Honor, Public Prosecutor के मताबिक मेरी क्लाइन्ट ने होटल का सर्वे किया था, यह बात सच है, जब खून हुआ था, उस समय लिफ्ट से छट पर गया, यह बात भी सच है, उस गन पर इनके फिंगर प्रिंट्स हैं, यह भी सच है, पर इन्होंने ही खून किया है, यह बात सच नहीं है Objection Your Honor, सर्वे कर रहा था, यह सच है, लिफ्ट से उपर गया, यह भी सच है, गन पर मिले फिंगर प्रिंट्स भी सच है, पर खून इसने किया है, यह सच नहीं है, very funny Objection overruled, you can proceed Thank you Your Honor, जिस समय खून हुआ, मतलब रात के करीब साढ़े दस बजे, point to be noted Your Honor, यह सब मेरे क्लाइंट को खूनी-खूनी कहे जा रहे हैं, लेकिन मेरा क्लाइंट कभी किसी इंसान का खून नहीं कर सकता, क्योंकि इन्हें रात के समय दिखाई नहीं देता, इन्हें night blindness की बिमारी है, और यह इनकी खांदानी बिमारी है यह रही इनकी medical report, इसे certified किया गया है government eye specialist डॉक्टर नटराज जी से, जो यहां इस वक्त मौझूद है मेरा क्लाइंट तिर्दोष है, इसे प्रूफ करने के लिए इससे बड़ा सुबूत नहीं हो सकता, पांच सो मीटर की दूरी पर, ताथ के साड़े दस बजे एक अंधा इंसान शूट कैसे कर सकता है? सबूतों को मद्दे नजर रखते हुए, ये अदालत, जेके अलियास जैकेशन को बेगुना मान कर बाईज़त बरी करती है, साथ में असली अपराधी कौन है, जल से जल उसका पता लगा कर उसे अरेश्ट करने का आदेश देती है अरे तोड़ा साइड हो जाना चला, उधर चलके बात करते हैं, इधर डिस्टर्बिंस को ज़्यादा ही है इन्हें मौका मिले तो कोट को ही लॉज बना देंगे, नौन सेंस थैंक यू नंदू, तुमने मेरे लिए बहुत रिस्क उठाया है इसमें रिस्क कैसा, मेरी खुशी के लिए तुमने आगे पीछे देखे बिना रगुवीर का खून कर दिया ना, मिरे लिए बड़ी बात है अरे, ये क्या बोल वही हो तुम, मैंने का रगुवीर का खून किया, मुझे तो रात को दिखाई नहीं देता है ना वाट क्या है यह जादा दिन तक टेकने वाले नहीं अब कितने भी प्रूफ लेकर आई यह सारे जूट हैं बस एक ही पॉइंट में साबित कर दूँगी चलो जेके थोड़ा का मसता है आज हम लोगों के इकठा होने कारण दुगनी खुशी है पहले खुशी की बात यह है कि इन दोनों की इंगेजमेंट है और दूसरी खुशी है कि नंदनी केस जीत गए इसका सारा क्रेड अंकल को जाता है इन्होंने मुझे जूटी रिपोर्ट दिलवाई और तभी मैं केस जीत पाई जूटी रिपोर्ट ज़ोड़के आये था अगर उसकी जूटी रिपोर्ट ना देते तो बच जाता क्या अगर मेरी नंदनी उदास हो गई ना तो हम दोनों का प्यार कहत्म हो जाएगा क्या आप चाहते हो कि मैं आपसे बात ना करूँ ब्रेकप कर लूँ ने ने मुझे यह समने चाहिए आप बहुत अच्छी है मा मुझे बहु के रूप में सुविकार किया लेकिन वो बीमारी क कुछ नहीं कुछ नहीं बीटी कोई बीमारी नहीं उसे वो क्या है ना रात को थोड़ी थोड़ी एहमत रखोगी तो सब ठीक हो जाएगा अपका बीटा मेरे साथ है तो कुछ भी हो जाए मैं संभाल लोगी मुझे उस पर भारोसा है वो कभी भी मेरे साथ नहीं हाँ दिन में भले ही एक बार तेरा हाथ छोड़े लेकिन रहत के समय तो तेरा हाथ बिल्कुल नहीं छोड़ेगा वह क्या है ना शादी के बाद हम लोग फर्स नाइट नहीं रखेंगे अब फर्स दे रखेंगे तब चलेगा मैंने जो रिपोर्ट दी थी आपने फिल्कुल जूटी रिपोर्ट दी थी उस राद को क्या हुआ पता है आपको तुमने रात बोला तो मुझे कुछ याद आया एक्स्क्यूज मी मैडम अच्छा डॉक्टर साफ यह लोग इधर उदर उटकर क्यों जा रहे हैं कोई लग रहा है कि फेल हो गए होगे मैं घॉल्ड मेडलिस तो महान आत्मा तुम चुप रहोगी क्या मैं सब संभालूंगी हमारे मामले में माइनस इंटो माइनस इस इकॉल टू प्लस होना है और हमें खुश रहना है तो फर्स नाइट ठीक नहीं रहेगा फर्स दे ही अर्चा मैं नहीं मम्स बोल रहाइग थी क्या होगे माइनस इंटो-1 इंटो-1 इनस-2 एनस-2 ओकी pom कि मैंस मैं हूँ और दूसरा माइनस भाई सब्सक्रांइब क्या है ऑनस- involving 1015 कक्रता रहता ये सब करने के लिए तो क्या मैंच कर फीचर रहे है यह माइनस प्लस उल्टा सिधा बोल रहे हैं आपको कुछ समझ में आया है क्या जिसने साइन किया उसे ही नहीं पता तो अंगुठा लगाने वाली मुझे कहां पता होगा देखो डॉक्टर साब ऐसा उल्टा सिधा क्वेश्टन पूछेंगे तो सब कुछ उल्टा उल्टा हो जाए अब देखो पहले तो वह निगेटिविटी अपने दिमाग से बिल्कुल निकाल दो अब उसने हां कर दिया तो चुप्चा सगाई कर ले ना सब कुछ किलियर हो गया तो अब सेलिवरेशन शुरू पर रहे है रिशी के तू आजा आजा यहां क्या चल रहा है इससे पहले मैं पूछू तू ही बता दे आपकी उमर हो गया माजी मैं जो बताऊंगा वह आपसे बरदास्त नहीं होगा बता नहीं माजी बोल कहा ना फिर अपने दिल को सम्हाली ठीक है वो जो दूर बैठा है ना वो आपका बेटा उसक अगे बोल एक कोप्व कि अस ब adhere कि उस बात को प्रूफ किया था ना कि उस बात को खुद नहीं मानते सच नहीं हो एक बात और है, आपकी बहुंको एक बीमारी इससे हमिक यहां कॉन सिपी नाइट फोबिया कॉन सा फोबिया ना ठोबिया अप्रण अप्रे आटाफोबिया मतलब क्या उता हुता है सुन्ने में तो बड़ी भयानक बीमारी इस बीमारी नहीं जिसे कोई डर जाय 8 राता की समय में डर क्या यह बात मेरा बेटा जानता है उसे नहीं पता लेकिन यह बात उसे नहीं पता नहीं मैं आप को कैसे तो मैं समझ गई इसे जो पता है वह उसे नहीं पता है वह सोच रहे हो और हम अब सब को पता है ऐसा पता नहीं तो तो चाहती है ना आपके बेटे की शादी हो जाए बस में ते रहागे यहां जोटती हूं कुछ करना बेटा झाओ, रिंग देड़ दो येल, येलक दो मेरे हाथ में गंदेखते ही तु मेरा बड़ा भाई बन गया तुम्हें ट्रिपल पेमेंट दूगा मारना मत मारना मत वो सारी पेमेंट अपने घर वालों को दे दे तेरा अंतिम संस्कार अच्छे से करेंगे इसमें मेरे कोई गलती नहीं है आपसे और आपके भाई से मेरे कोई दुश्मनी नहीं है मैंने आपके भाई का कटल किया है लेकिन करवाया उसने है आपने बोला मैंने उसे मार डला अब मुझे छोड़ो भाई थैंक्स भाई आपका यह है सन मैं जिन्देगी पर नहीं भूलूँगा चलता हूँ भाई जुनियर सीनिर को मारने वाले को इतने असानी से छोड़ दिया हमकाम खत्म होने के बाद आदमी खत्म करने वालों में से है इसे कैसे छोड़ दूँगा गलती की है गलती की है गलती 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 करने वाला जिन्दा नहीं पचेगा तू क्यों काप रहा है है सोरी भी जा उस रोगवी को मारने वाला शार्प शूटर ही है और इसने सुपारी दी लेकिन मैं और तू उस चिकने को दिखा कर मुझे रामायर कता सुना रहा था मुझे वाब कर दीजे भाई वो चिकना भी सिधा आद्मी नहीं है इन सब की वज़ा से ही मुझे वो लोग पसंद नहीं जो मेरे दुश्मन की बढ़ाई करते हैं मैं उसे यहां खत्म करने आया हूँ भाई आप यहां खुद नहीं आये हैं आपको और वायार रागाउ में भाई को मारा शाप शूटर ने और यह जो बंदा है यह किसी और वज़से 15 साल से एक लड़की मुझे और बरे भाई को खत्म करना चाहती है और उसका साथ देरा है वो चिकना मुझे मारने का वादा किया है उसने उस तक पहुँचने के लिए उसन है उस नौट रिचेबल शॉटर को ढूनने का विस्क उठाया और उसके जरिये वो तुम तक पहुचा वो खुद को और स्मार्ट समझता है मैं उसका पाप उस दिन तूने उस पे गन नहीं तानी थी बलकि तू उसके गन के निशाने पे था तेरे हाथ में डूप्लिकेट थी और उसके हाथ में ओरिजिनल गन भाई आपको पता नहीं चले इसलिए मैंने ऐसी गल्ती की भाई माप कर दीजे भाई तू गधा है तो क्या मैं भी गधा हूँ है मैं गधों को नहीं पालता हलो विठल दास ओहो नमस्ते बास आ गए ना इंडिया आना तो पड़े गए ना क्योंकि तूने अपनी महबूबा से वादा जो किया है है तू जंगल के शियर को अपने घर पे बुलाना चाहता था ना हां तू जिस लड़की से प्यार करता है मेरे आदमियों ने अब तक उसे उठा लिया होगा मेरी पावर नहीं जानता तू उसी के साथ आकर उसके सामने ही तुझे कुट्टे की मौत मारूंगा मेरे अड़े पर ही आजा क्या अड़ा सुपर अड़ा तेरा टाइम मेरा रात को सूरज डूबने के बाद मिलते हैं ठीक है ना मेरे बारे में पूरा चान बीन करके आया क्या रेमंड्स आइम ए कम्प्लीट मैं आदिया दूरी जानकारी के साथ में कोई काम नहीं करता से यू तूनाइ तूनाइ तूनलगी मैं मेरे फारे में आदिया नादिया आदिया आदिया इतूरी आदिया आदिया गोजिट्रिकिंस कर दो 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 एचार किम्ट जो एचार कि प्परीट एचार आलिग अफियू अफियू राद जो बंपो ऑफियू से एगार कि अ और आलिग है यह अपियू अज़ मैं झालिग झालिग और शड़ा कि जयू हिए पुम की लिए सुझ संब्स की के लिए से लिएंगर याई है एगार máximo झूलि हाज प्रूब्म कर दूग हो आय कर दो आ beslनह Начे अ झाय कर दो हुआ तरह दे क्या रहा है अरे यह का फाज गया मैं अरे आरे अरे क्या हो गया ये कई है तो अजयरी प्माद काइद मोग ही लो एतारी काईपी फॉर्ट ँँझ ँछ फॉर्ट माद कमन अह ड Jew syllն ए even comfortable invers हुह एह हाए। हुआ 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 हुआitating ह Northern वह एु काथ आर आ कि Certain आखाआ किसी Again किसंगर आव किस्तो अ bachelor Snει किस renewal किस्तो अंचỡ कि उन इंज किस्ता गosed किस्तो लिंड्या यह जो होगा हुआ है होगा है थिए हुआ है हुआ है उच्छे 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 इंखे उच्छे प्लीज केट आप तुम्हें इस दिन का पंद्रा सालों से इतिसार किया है तुम्हें इसे मार नहीं होगा जेके तुम दोनों मिलकर मुझे खत्म करोगे मुझे मैं तुम दोनों को खत्म कर दूँगा तुम्हें तुम्हें तुझे एक सच्चा ही पता है ना इसे रात को दिखाई नहीं देता ये एरो नहीं सीरो है किसके मरोसे पर आईए तू जेके तुम्हें के मुझे तुम्हें के मुझे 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 सब्सक्राइब अब तू भी अंदा हो गया है मैं भी अंदा हूं ये गेम टो मिरे लिए पुराना है लेकिन इस समय ये गेम तेरे लिए बड़ा प्रॉपलम बन गया है ब्लाइंड गेम शुरूओ याँ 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 घषब आमितना अंषगे अंषब सब्सक्राड़ अंषडने देक करना análि उल तुन्हों से मार डाला वरना वो तो मुझे भेण बकरी की तरह मार रहा था और एक मारता तो मैं मर ही जाता यार अच्छा वह बचकिया यह भगवान अब क्या हुआ नागा सब कुछ खोल खल कर नंगा आ रहा है तुम जिस लड़के से प्यार करती हुआ उसे रात के समय दिखाए नहीं देता यह पता न था आपको इससे बंद कर दो यह बात मुझे पहले ही पता चल गई है अरे ओए नागा उसे उसके बारे में पता है उसे इसके बारे में पता है इन दोनों के बीच में ज़्यादा कंफुजन करेट करने से पहले तु निकल ले यहां से पाकता है यहां से बता हूँ